Hi guys, welcome back to my channel Richa Mehra shorts. और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ कोचई की खट्टी वाली सब्ज़ी की रेसिपी। तो कोचई को हम दूसरी लैंग्वेज में अरबी भी कहते हैं। गाइस, कोचई की जो सब्ज़ी होती है ना, उसे हम दो तरीके से बना सकते हैं। एक हम इसे मसाले वाला, मीन्स जैसे हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं हम वैसे भी बना सकते हैं। सेकंड होता है कि हम दही वाला बनाते हैं, तो दही वाली सब्ज़ी को खट्टी वाली सब्ज़ी कहते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम कोचई की खट्टी वाली सब्ज़ी कैसे बनाते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूँ कि कोचई की जो हम खट्टी सब्ज़ी बनाते हैं उसमें ज़्यादा तेल, मसाले, लहसुन, प्याज वगैरह ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। जितना भी हम kochai ki sabji को सादे तरीके से बनाएं, kochai ki sabji खट्टी वाली उतनी ही ज़्यादा tasty बनती है। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए स्टार्ट करते हैं kochai ki sabji बनाना।
सबसे पहले लेते हैं हम कोचई, और मैं आपको बता दूं कि ये कोचई हाफ के जी है। और अब इसे हम जैसे आलू को छीलते हैं वैसे हमें इसे छीलना है। इसका जो प्रोसेस होता है वो आलू के जैसे ही होता है, तो इसे हमें पील ऑफ करना है। जल्दी जल्दी से सारे कोचई को हम छील लेते हैं। मैं हमेशा मार्केट से कोचई का जो साइज़ है ये आप देख सकते हो कि थोड़ा बड़ा है, तो इस टाइप का ही कोचई लाती हूँ। इसकी छोटी साइज़ भी आती है जो कि छीलने में आसानी नहीं होती, तो मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं यही वाली साइज़ लूँ हमेशा। इसे छील के हमें आलू के जैसे छोटा-छोटा कट करना है। आप अपने हिसाब से इसे कोई भी साइज़ में कट कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे लंबा-लंबा कट कर सकते हैं या फिर आप इसे चार टुकड़ा भी कर सकते हैं। जब हम इसे वॉश करते हैं तो वाइट वाइट सा चिपचिपा पानी हो जाता है, तो इसे बहुत ही अच्छे से वॉश करना चाहिए, क्योंकि अगर ये अच्छे से वॉश नहीं हुआ तो इसकी सब्ज़ी भी ख़राब हो जाती है, चिपचिपी सी हो जाती है। तो मैंने इसे चार पांच पानी से अच्छे से वॉश किया। अब यहाँ पे लेते हैं हम प्याज। छोटा सा प्याज मैंने बारीक कट कर दिया है। ये मैंने लिया है धनिया पाउडर, मिर्ची, हल्दी, नमक और लिया है मैंने सरसों, कड़ी पत्ता। यहाँ पे पाँच छः मिर्ची मैंने बीच से कट करके ली है। और मैंने लिया है एक आम। आम की जगह पे आप दो टमाटर भी डाल सकते हो, क्योंकि मेरे पास आम रखा हुआ था, कच्चा आम, तो मैंने आम ले लिया है क्योंकि अभी आम का सीज़न है। बट इसकी जगह आप दो टमाटर भी डाल सकते हो। मेरे पास यहाँ पे गंजी में थोड़ी सी दही रखी हुई थी, तो ये तीन चार टेबल स्पून दही थी। अब इसमें मैं गंजी में ही डाल दूँगी मैं थोड़ा सा बेसन, दो चम्मच बेसन मैंने डाला हुआ है। और इसे अब अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए। और इसके बाद जब ये अच्छे से फिट आ जाएगा तो हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाना, एकदम से पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इससे बेसन और दही अच्छे से, अ, मिक्स नहीं हो पाता। इसमें पानी डालने के लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पानी इसमें अच्छी से ही डालना है, आपको कम या ज़्यादा नहीं डालना है। आपको कितनी क्वांटिटी में सब्ज़ी चाहिए तो उसके हिसाब से भी आप इसमें पानी डाल सकते हैं अच्छे से।
आपको एक पतला सा घोल बनाना है। इस घोल को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स करते जाना है ताकि बिल्कुल भी लम्स ना रहे और दही और बेसन बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हमारा घोल तैयार हो गया है। यहाँ पे हमारे मसाले तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हो कि सब्ज़ी बनाने के लिए हमें सिर्फ इतने ही चीज़ों की ज़रूरत है। आपको सिर्फ इतनी ही सामग्री चाहिए kochai ki sabji बनाने के लिए। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में डालेंगे हम थोड़ा सा तेल। जब भी आप कढ़ाई में तेल डालते हैं ना, तो आप तेल ऐसे कढ़ाई पे फैलाते हुए डाला कीजिए ताकि कढ़ाई में जो तेल होता है ना वो पूरी तरीके से फैल जाता है, तो सब्ज़ी चिपकती नहीं है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम डालेंगे तेल में सरसों, इसे राई भी बोलते हैं। और अब हम सरसों के तड़कने का वेट करेंगे। जब सरसों तड़क जाएगा तब हम उसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। जब हम किसी भी चीज़ के लिए सरसों या जीरे का यूज़ करते हैं तो उसे बहुत ही अच्छे से तड़का लेना चाहिए, जिससे कि उसका कच्चा कच्चा जो फ्लेवर होता है वो नहीं आता सब्ज़ी पे। उसके बाद डालेंगे हम प्याज, मिर्ची और कड़ी पत्ता। ये तीनों चीज़ें आप एक साथ ही डाल सकते हैं और इसे आप तब तक ही सेकिए जब तक कि प्याज का कलर ब्राउन नहीं हो जाता। जब भी हम खट्टी सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें प्याज डालना ज़रूरी नहीं होता, बट थोड़े से फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी डालेंगे तो भी उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आपको यहाँ पर चम्मच चलाते रहना है और प्याज को थोड़ा सेकने तक के वेट करना है। जैसे ही प्याज सिक जाए आप उसमें जो आप कोचई धो के रखे हुए थे वो आप उस पर डाल सकते हो। कोचई को डालने के बाद आपको सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और धीरे-धीरे चम्मच चलाते रहना है जब तक कि कोचई में तेल अच्छे से ऑब्जर्व ना हो जाए। आप इसे अच्छे से मिक्स करते रहिए और जब आपको लगे कि इसमें तेल अच्छे से ऑब्ज़र्व हो चुका है और सारा चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुका है तो फिर आप इसमें जो हल्दी, नमक और धनिया, ये सारे जो मसाले जो आपने एक साथ रखा हुआ था ये आप एक साथ ही उस पर डाल दीजिए और धीरे-धीरे करके मिक्स करते जाइए। और जब भी आप मसाले वगैरह डालते हैं तो जो भी सब्ज़ी हो उसे तेल जब ऑब्ज़र्व हो जाता है उसके बाद ही आप सारे मसाले डालें, क्योंकि मसाले में ही अपना खुद का ऑयल होता है जो कि वो तेल में सेकने के बाद वो ऑयल बाहर निकलता है। आप धीरे-धीरे मसालों के साथ इसे मिक्स करते जाइए और जैसे-जैसे मसाला सेट होता जाएगा वैसे-वैसे वो अपना ऑयल भी छोड़ता जाएगा।
अब कोचई को पकने के लिए आप इसे ढक कर रखते जाएं और थोड़ी-थोड़ी देर में चेक करते रहिए कि कोचई पका है या नहीं पका है। कोचई बिल्कुल आलू के जैसा ही होता है, तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आपको ज़्यादा टाइम वेट नहीं करना पड़ेगा। ये आलू के जैसे बहुत ही जल्दी पक जाता है। आपको इस तरह से धीरे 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 पूरे मसालों के साथ कोचई को मिलाते हुए चलना है ताकि ये बहुत ही अच्छे से पक जाए। और जब आपको लगे कि कोचई पक चुका है तो आप उसमें आम डाल दीजिए। अगर आप आम नहीं डाल रहे हैं, आम ऑप्शनल है क्योंकि अभी आम का सीज़न है तो हम खट्टे सब्ज़ी के लिए आम डाल देते हैं, बट आप इसकी जगह टमाटर, जो दो टमाटर कट करके रखे हैं, आप वो डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको टमाटर या आम को भी बहुत ही अच्छे से सेकना है ताकि उसका जो खट्टापन और जो उसका फ्लेवर है वो कोचई के साथ मिक्स हो जाए। उसके बाद आपको डालना है इसमें पानी। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। पानी को डालने के बाद हम थोड़ा सा वेट करेंगे कि पानी में उबाल आ सके। और आप देख सकते हो सब्ज़ी तेल भी छोड़ रही है, मीन्स सब्ज़ी अब उबलने को तैयार है। जल्दी उबालने के लिए हम इसे थोड़ी देर ढक कर रख देंगे और जब तक इसमें उबाल आता है, आप देख सकते हो इसमें उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद ही जो हमने दही बेसन का जो हमने घोल तैयार किया था वो हम डाल देंगे, क्योंकि जब हम बिना उबाले ही घोल डाल देते हैं तो दही के फटने का भी चांसेस बढ़ जाता है। इसलिए ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है कि आप एक बार उबाल आने दें, उसके बाद आप घोल डालें। आप देख सकते हैं यहाँ पर दही बिल्कुल भी नहीं फटा है और ये कितने अच्छे से उबल रहा है। घोल में दही के साथ बेसन भी डला होता है, इसलिए बेसन को उबालना मीन्स बेसन को पकाना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए आप घोल डालने के बाद दही और बेसन को बहुत अच्छे से पकाएं ताकि जो बेसन का जो स्वाद है ना वो सब्ज़ी पे नहीं आना चाहिए। आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी कितनी अच्छे तरीके से पक चुकी है और कितने अच्छे से उबल रही है। जब सब्ज़ी पक जाती है ना तो उसके ऊपर ना एक लेयर सा बनने लग जाता है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर लेयर बन रहा था। तो गाइज़ हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। तो प्लीज़ आप लोग बताना कि आप लोगों को ये kochai की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी और प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करना। गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकॉन को भी हिट करना मत भूलिएगा।